तो चाशनी बनाने के लिए मैंने गैस पे एक कढ़ाई रख दी है, उसमें हम चीनी डालेंगे। एक पैकेट के लिए हमें 400 ग्राम चीनी लेनी है। तो मैंने यहाँ पे दो पैकेट लिए हैं, तो मैं 800 ग्राम चीनी डालूँगी। जितनी हम चीनी ले रहे हैं उतना ही हमें पानी लेना है। जैसे कि हम एक कटोरी अगर चीनी लेंगे तो एक कटोरी ही पानी लेंगे। तो मैंने यहाँ पे 800 ग्राम चीनी ली है, तो उतना ही मैंने पानी लिया है। तो अच्छे से चलाते हुए हमें चाशनी तैयार कर लेनी है। चाशनी को हमें दो तार या फिर एक तार की चाशनी नहीं बनानी है, हल्की सी चिपचिपी हो बस वैसे ही चाशनी बनानी है। तो इसे चलाते हुए अच्छे से हम पका लेते हैं चाशनी को। तो ये आप देख सकते हो चाशनी पकनी स्टार्ट हो गई है, देखिए। तो ये लगभग चाशनी पक गई है। तो चलिए हम चेक कर लेते हैं चाशनी को। तो आप देख सकते हो हल्की चिपचिपी चाशनी हो गई है। तो बस हमें इसी तरीके की चाशनी चाहिए, हमें कोई तार नहीं बनानी है। तो अब हम इसके अंदर थोड़ा सा फूड कलर डाल देते हैं ऑरेंज। आप चाहे तो इसमें केसर भी डाल सकते हो। इसमें थोड़ी सी इलायची डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो लीजिए गुलाब जामुन के लिए चाशनी बिल्कुल तैयार है। हमें बिल्कुल ऐसी ही चाशनी चाहिए।